आजकल सिस्ट की परेशानी कुछ ज्यादा ही बढ़ती जा रही है। इसके इलाज के लिए लोग भागदौड़ कर रहे हैं, लेकिन बावजूद इसके कोई लाभ नहीं मिल पा रहा है। अगर आपके घर परिवार, दोस्तों, जानने वालों में किसी को भी सिस्ट है तो उस परम शक्ति ने आपको ये वीडियो दिखाया है। कारण तो कई हैं, लेकिन हम हैं कि अनजान बनते जा रहे हैं। लोग अपने जीवन को खुशहाल बनाने के चक्कर में उसे और खराब करते जा रहे हैं। नए समाज में फैली नई कुरीतियों ने भी मानसिकता को पूरी तरह से खराब कर दिया है, जिससे लोगों में कई तरह की परेशानियां बढ़ती जा रही हैं। पश्चिमी संस्कृति को हम आंख मूंद कर अपनाते जा रहे हैं, जो कि भारतीय मौसम और यहाँ की जलवायु के हिसाब से हमारे लिए प्रतिकूल और घातक साबित हो रहा है। हमें नई नई बीमारियां लगती जा रही हैं। इसको ठीक करने के लिए दवाई की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, इसको खुद ही घर बैठकर ठीक किया जा सकता है। लेकिन इससे पहले हमें जरूरत है हमारे जीवन में घुन की तरह लगी उन आदतों को छुड़ाना जो सारी बीमारियों की जड़ है। सिस्ट को ठीक करने के लिए आपको सहजयोग का सहारा लेना पड़ेगा। आइए पूरी जानकारी ले लेते हैं।
विश्वास वो शक्ति है जिसके माध्यम से उजड़ी हुई दुनिया में भी प्रकाश लाया जा सकता है। अगर आप अपनी ज़िंदगी में सकारात्मक सोच रखते हैं, सकारात्मकता को अपनाते हैं, तो आत्म साक्षात्कार के माध्यम से आपका पूरा का पूरा जीवन परिवर्तित हो सकता है। तो किस प्रकार से आत्म साक्षात्कार आपके जीवन में परिवर्तन ला सकता है, यही बताने के लिए हम लेकर आए हैं एक बार फिर से आप सभी का बेहद विशेष कार्यक्रम सहज योग आज का महायोग, और आपके साथ मैं हूं नीतू शम्मी राठौर। और सहज योग के बारे में विस्तृत जानकारी आप सभी तक पहुंचाने के लिए कार्यक्रम में हमारे साथ जुड़ गए हैं डॉक्टर I S Bansal ji. तो चलिए सबसे पहले उनका स्वागत करते हैं। नमस्कार डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में। तो दर्शकों, सहज योग आज विश्व में 180 देशों में फैल चुका है। विश्व के कोने-कोने में सहज योग को लोग अपना रहे हैं। ना सिर्फ अपना जीवन वो बेहतर बना रहे हैं, बल्कि जो उनका समाज है उसे भी बेहतरी की ओर ले जा रहे हैं। दर्शकों, अगर आप भी चाहते हैं सहज योग के साथ जुड़ना, अपने भीतर छुपे हुए भगवान को जानना, अपने भीतर जो ऊर्जा छिपी हुई है उसके माध्यम से अपने जीवन को बदलना, तो दर्शकों जो टीवी स्क्रीन पर आपको नंबर दिखाई दे रहे हैं, इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं और जो भी आपके मन में शंकाएं हैं, प्रश्न हैं, उनका जवाब पा सकते हैं। सभी सेवाएं आपके लिए निःशुल्क हैं, तो हमारे साथ अवश्य जुड़िए। चलिए आज प्रोग्राम की हम शुरुआत करते हैं और आज डॉक्टर साहब मैं कार्यक्रम में बात करना चाहूँगी युवाओं की, क्योंकि युवा जो हैं वो हमारे देश का भविष्य हैं। लेकिन आज हम युवाओं को देख रहे हैं, बहुत सी बीमारियां हैं जो कि युवाओं को चपेट में ले रही हैं। ऐसी एक बीमारी है सिस्ट, जो कि बहुत ज़्यादा आजकल युवा वर्ग में बढ़ती जा रही है। तो सहज योग के माध्यम से किस प्रकार से हम युवा वर्ग की उन बीमारियों को ठीक कर सकते हैं?
नीतू जी, आजकल के टाइम में बिल्कुल ठीक आपने जो सवाल किया है, ये एकदम मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ख़ास है और समाज के लिए भी है, युवा वर्ग के लिए भी है, क्योंकि अगर हमारा युवा वर्ग ही किसी तरह से कमज़ोर पड़ जाएगा या परेशानी परेशानियों से घिर जाएगा तो हमारे समाज का पतन हो जाएगा और हमारा देश जो आगे बढ़ने वाला है वो पीछे आएगा। क्योंकि जो आज जो आपने ये सिस्ट की बीमारी की बात की है, ये आम तौर पे बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और जो हमारे बच्चे हैं, जो बेटी हैं, उनको ये प्रॉब्लम ज़्यादा आ गई है, क्योंकि आजकल का कुछ खान पान, कुछ जो योगा कर रहे हैं उससे भी, क्योंकि जो योगा है उसको कोई ये नहीं बताता कि किस खाने खाने को छोड़ करके योगा करना चाहिए या किसको ले करके करना चाहिए या बिना लिए ही करना चाहिए, ये कोई भी इसमें मास्टरी नहीं कर पा रहा। क्योंकि योग का तो दूसरा है, जो अष्टांग योग है पतंजलि का है, वो भी लोगों को नहीं मालूम कि कैसे किया जाए। पहले जो गुरु होते थे वो आत्म साक्षात्कारी होते थे, जैसे विश्वामित्र जी थे, राजा जनक थे, तो वो सब जानते थे कि क्या चीज़ कम की जाए, क्या चीज़ नहीं दी जाए, किस आसन को कैसे किया जाए, उसको शरीर को क्या चीज़ चाहिए, प्रोटीन चाहिए, कार्बोहाइड्रेट चाहिए, क्या चाहिए, ये सब चीज़ देख करके वो खाने को बदल करके बताते थे। आजकल सभी एक तरह की बताते हैं कि रेस लगाओ, दौड़ो। अब दौड़ने से भी जो व्यायाम करते हैं उससे भी परेशानी आती है, क्योंकि जो हमारा पेल्विक प्लेक्सिस जो मूलाधार चक्र है वो कमज़ोर पड़ता है। अब एक आदमी है, वो सुबह से शाम तक भागता है, मेहनत करता है, दिमाग का इतना काम करता है, फिर सुबह वो रेस लगाता है, तो उससे हमारा जो अंदर का सिस्टम है वो जो मसल्स अच्छी होनी चाहिए, पावर में होनी चाहिए, मजबूत होनी चाहिए, वो कमज़ोर पड़ जाती हैं और उससे भी बीमारी शुरू हो जाती है। आज जो सिस्ट की बीमारी है ये तो ऐसी चल पड़ी है, क्योंकि जो आज हमारे अंदर एक चरित्र होना चाहिए, माता पिता की ड्यूटी होती है अपने बच्चों को देखें कि हम बच्चों को किस लाइन पे ले जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं। पैसा खर्च करने के बावजूद भी हमारा बच्चा जो सोसाइटी एक अच्छी होती है, एक समाज को अच्छा बनाती है, उस तरफ ना जा कर के जो हमारी पश्चिमी सभ्यता है उसकी तरफ जा रहे हैं, जो बिल्कुल ही गलत है। क्योंकि जब तक बच्चा छोटा है और उसको हम ठीक से गाइडलाइन नहीं देंगे, ठीक से उसको समझाएं नहीं, उसकी बात नहीं सुनेंगे, बस आज हम लोग क्या करते हैं कि बच्चे की बात तो सुनते नहीं, उससे प्यार तो करते नहीं है, उसको या तो पढ़ाई के लिए डांटते हैं या फिर घर आते हैं तो पति पत्नी दोनों में गुस्सा, इतने लेट क्यों आए, ऐसा क्यों हुआ? तो बच्चा उन चीज़ों को देखते हुए वो अपने माता पिता से थोड़ा सा हटना पीछा शुरू हो जाता है और जो सही चीज़ है, जो उसके मन में शंका है या कोई प्रश्न है, उसको भी वो पूछ नहीं सकता क्योंकि उसको डर लगता है। तो इसीलिए जो आज बच्चे हैं, युवा वर्ग है, वो फिर बाहर की सोसाइटी में जाता है। वहाँ कुछ बच्चे बहुत अच्छे भी होते हैं, इंटेलिजेंट होते हैं, चरित्रवान होते हैं, मर्यादित होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो गलत चीज़ सोचते हैं, गलत नॉवल पढ़ते हैं और उसमें जो आजकल के जो गुरु बने हुए हैं वो मिसगाइड करते हैं उन लोगों को कि भी वो इस तरह से ऐसा आनंद आता है, ऐसे शादी करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, तो बच्चों को मिसगाइड करते हैं। और उससे जो छोटी उम्र में ही जो सोसाइटी को जो अश्लील पिक्चर होती हैं उनको देखते हैं, उससे बच्चों के अंदर पेल्विक प्लेक्सिस कमज़ोर पड़ता है। पेल्विक प्लेक्सिस के कमज़ोर पड़ने से ही ये सिस्ट की बीमारी होती है। और इस सिस्ट की बीमारी को हम एक जल क्रिया होती है हमारे सहयोग में, उससे भी ठीक कर सकते हैं और इसको गणेश मंत्र से भी ठीक कर सकते हैं, लेकिन आत्म साक्षात्कार के बात कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि वो अकेले ही कर सकता है, अगर उसके परिवार के सदस्य सहयोग करते हैं तो वो उसमें मदद करेंगे। जब 10 मिनट 5 मिनट के लिए वो प्रेयर करेंगे या विनती करेंगे, ध्यान के लिए बैठेंगे, तो उसी समय जब सब लोग बैठते हैं तो जो बच्चा या सिस्ट का बीमार आदमी है तो उसको फ़ायदा होता है और जल्दी ठीक होता है। अगर अकेले करते हैं तो थोड़ा 2-4 महीने का टाइम भी लग सकता है, लेकिन इसमें दवाई की ज़रूरत नहीं है, अपने आप ही वो अपने आप बीमारी स्वतः ही समाप्त होती है।
जी, यानी कि आपके जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या हो, कोई भी आपको दुख ने घेरा हुआ हो या फिर बीमारी है आपका पीछा नहीं छोड़ रही है, ऐसे में हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं डॉक्टर साहब और इधर-उधर चक्कर काटते हैं, हम नहीं समझ पाते हैं कि उस समस्या का आखिर मूल कारण क्या है। तो सबसे पहले आपको आवश्यकता है आपकी समस्या का मूल कारण जानने की। जब आप मूल कारण जान जाते हैं तो समाधान बहुत ही सरल हो जाता है। तो जिस प्रकार से डॉक्टर साहब ने बताया कि जो सहज योग है वो हमारे पंच तत्वों के माध्यम से हमारे जीवन में दुखों, समस्या और हमारी बीमारियों का इलाज करने का कार्य करता है। तो सहजयोग का लाभ दर्शकों आप भी उठाएं और फिर देखिए किस प्रकार से आपको आपकी बीमारियों से, आपके दुखों से, आपकी परेशानियों से निजात अवश्य ही मिल जाएगी। हम युवा वर्ग की डॉक्टर साहब बात कर रहे हैं और युवा वर्ग में हम आजकल देखते हैं कि पहले तो जो युवा होते हैं वो शादी के लिए मानते ही नहीं हैं, वो आ, फ्री रहना चाहते हैं, वो बंधन में बंधना ही नहीं चाहते हैं और शादी अगर हो भी जाती है उनकी तो फिर वो गृहस्थ जीवन में नहीं रह पाते हैं। तो ऐसे में सहजयोग किस प्रकार से उनकी सहायता कर सकता है?
नीतू जी, आज के समाज में ये बड़ा बहुत ही बड़ा सवाल खड़ा हो गया है, क्योंकि मेरे पास भी ऐसे बहुत सारे फ़ोन आते हैं, पेरेंट्स के भी आते हैं और कई बच्चों के आते हैं। तो उसमें मैंने ज़्यादातर ये पाया है कि जो ऐसी अवस्था आती है, क्यों आती है।
वो इसलिए आती है कि जो माता-पिता होते हैं वो जिस समय बच्चा अपने जीवन को आगे बढ़ाता है, वो पढ़ाई में बढ़ाता है या किसी कंपटीशन के लिए तैयारी करता है, तो उस दौर में वो उस बच्चे को उतना ध्यान नहीं दे पाते जितना देना चाहिए। और उससे जो बच्चा जब कार्य करता आगे बढ़ता है तो तरह तरह के लोग मिलते हैं, तरह तरह के मोड़ आते हैं जीवन में। और उस जो सत्रह और सत्ताईस की जो उम्र होती है, इस बीच में जो है बच्चे को संभालना बहुत ज़रूरी होता है। और उस समय माता या पिता को एक दोस्त के नाते, एक फ्रेंड के नाते उससे बातचीत करनी चाहिए, क्योंकि वो जब बच्चा बड़ा हो जाता है तो बच्चा नहीं होता, उससे प्रेम से और फ्रेंडशिप से बात की जाती है। और उसकी वजह से बच्चे को ये समझ आता है कि मैं कहाँ हूँ कहाँ नहीं हूँ, क्योंकि जो माता-पिता होते हैं वो ही बच्चे को बताते हैं कि अब आपको क्या करना है, कैसे चलना है, किन लोगों से मिलना है, किन से नहीं मिलना है। तो इस तरह से होता है। तो जो आपने कहा कि शादी नहीं कराते हैं, तो जो बच्चे बचपन से पहले ही, शादी से पहले ही, आजकल जो एक बच्चों में नया खेल चला है कि भी एक फ्रेंडशिप होती है, तो पहले जो लड़की और लड़के का जो गैप होता था वो बहुत ही एक पवित्र रिश्ता होता था। स्कूल में या कॉलेज में जो पढ़ते थे तो एक बहन के नाते बात करते थे, और अगर उस बेटी को कहीं परेशानी होती है तो जो आ, हमारे बॉय होते थे, लड़के होते थे, तो उसको एज ए सिस्टर मदद करते थे, वो फ्रेंडशिप में नहीं करते थे। फ्रेंड का जो मतलब है ये गलत है, क्योंकि फ्रेंडशिप नहीं, उसको भाई और बहन का रिश्ता होना चाहिए। जब भाई बहन का रिश्ता होता है तो एक पवित्रता बनी रहती है, और उससे जो बच्चे को शादी की बात है वो इसलिए रुक जाती है कि जो उनको प्रेम शादी में मिलना चाहिए था वो शादी से पहले ही मिल जाता है। तो जो उनके अंदर एक नेचुरल एक चॉइस होती है, एक इच्छा होती है, वो समाप्त हो जाती है और उससे उनको आगे मन नहीं करता कि अब हम गृहस्थी जीवन को अटेंड करें या गृहस्थी में जाएं। आजकल के जो जो युवा वर्ग है या जो बड़ा वर्ग है उसमें भी मैंने देखा है अक्सर कि जो बहुत ज़्यादा योगा वगैरह करते हैं और बहुत ज़्यादा स्मार्टनेस में और उसमें जाते हैं, तो वो भी अक्सर मैंने देखा है कि पति पत्नी का रिश्ता कोई ज़्यादा अच्छा नहीं रहता और जो रिलेशनशिप है वो बहुत ही ख़राब रहती है और घर में कलेश रहता है। योगा का मतलब ये है कि आपके अंदर प्रेम होना चाहिए। जब आत्म साक्षात्कार हो जाता है तो आपको किसी ऐसे योगा या अष्टांग योगा या ये सब की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप दस मिनट के लिए ध्यान में बैठेंगे, या जो हमारे बच्चे हैं, जवान हैं, अगर वो भी दस या पाँच मिनट के लिए केवल ध्यान में बैठ जाएं, विनती कर लें, तो उससे उनमें बदलाव आएगा और उनके अंदर एक पवित्रता स्थापित होगी, जो गणेश का पहला गुण है, फर्स्ट गुण है कि अगर हमारे अंदर पवित्रता नहीं है तो हमारी लाइफ बहुत ख़राब रहेगी और बड़ी-बड़ी डिग्री लेने के बाद भी लोग आज बेरोज़गार घूमते हैं, क्योंकि अगर गणेश का आशीर्वाद नहीं है, अगर मूलाधार चक्र अच्छा नहीं है, तो तब ये ना तो वो शादी कराना पसंद करते हैं, एक लिविंग स्टाइल में जीते हैं कि फ्रेंडशिप में रहेंगे, शादी नहीं कराएंगे। अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर हमारा समाज डूब जाएगा, आगे की जनरेशन बंद हो जाएगी। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जो सहयोग करते हैं तो जो माता-पिता करते हैं वो अपने बच्चों को सिखाएं। जब बच्चों को ये चीज़ मिलेगी तो उनकी जो पॉजिटिव एनर्जी है, पॉजिटिव जो साकार ऊर्जा है, उससे उनका चरित्र बहुत अच्छा होगा, पढ़ाई अच्छी होगी और उनके अंदर एक मर्यादा स्थापित होगी कि हमको मर्यादा में रह के अपने साथ जो, जो लड़की पढ़ रही है उसके साथ फ्रेंडशिप नहीं करके हम उसको बहन का रिश्ता समझ के साथ रहेंगे, हम फ्रेंड का रिश्ता नहीं रखें, क्योंकि फ्रेंड हस्बैंड हो सकता है, लड़की की सहेली फ्रेंड हो सकती है, लेकिन लड़का नहीं होना चाहिए। ये वेस्टर्न कल्चर है, उसकी वजह से हमारे समाज में परिस्थिति डाउन जा रही है। तो मेरी आज यही विनती है सभी दर्शकों से कि अपने बच्चों को हमेशा ध्यान रखें, उनसे बातचीत करें, प्रेम करें, और तब वो आगे कहेंगे कि हाँ, हम गृहस्थी जीवन के लिए तैयार
जी, तो डॉक्टर साहब ने आज हमारे समाज में जो व्याप्त कुरीतियां हैं, जो युवा वर्ग में भ्रांतियां फैली हुई हैं, जो कि उनके दुखों का कारण बन रही हैं, उनके बारे में आज बताया और बताया किस प्रकार से सहज योग हमारे ना सिर्फ युवा वर्ग बल्कि समाज के उत्थान में बेहतर उनको साबित हो सकता है और उनका जीवन किस प्रकार से आगे सकारात्मक दिशा में बढ़ सकता है। अब हम बात करें बच्चों की, तो डॉक्टर साहब बच्चे हैं, हम आजकल देख रहे हैं इतना ज़्यादा उनके ऊपर पढ़ाई का प्रेशर बन गया है, या फिर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो माता-पिता के एक्सपेक्टेशंस होती हैं, उनका जो है प्रेशर बहुत ज़्यादा बच्चों पर पड़ गया है और वो बोझ तले कहीं ना कहीं दबते जा रहे हैं और उसका नतीजा होता है आत्महत्या। बहुत से केस आजकल आ रहे हैं बच्चों की आत्महत्या के, तो ऐसा आखिर क्यों हो रहा है और कैसे हम इस जो बढ़ता हुआ ट्रेंड है इसको रोक सकते हैं आखिर?
हैं। <clears throat> बिल्कुल ठीक है, नहीं तो जी आज के टाइम में तो ऐसा ही हो रहा है कि जो बच्चे हैं हमारे छोटे बच्चे और एक्सपेक्टेशन ज़्यादा उम्मीद लोग करते हैं माता पिता, तो ये जो उम्मीद करते हैं ये भी एक गलत है। आपकी उसके लिए एक सामाजिक प्राणी है, आप केयर टेकर हैं, उसको देखभाल के लिए बनाया है, तो हम भगवान पे कुछ नहीं छोड़ते। पहले जो लोग थे वो पांच बच्चे छः होते थे और पैसा भी इतना नहीं था, फैसिलिटी भी नहीं थी, और जो कॉलेज या स्कूल है वो भी पाँच पाँच दस दस किलोमीटर दूरी पे होते थे, तो <clears throat> वो भी बच्चे पढ़ते थे और उनमें सभी तो मास्टर नहीं बनते थे या कोई अच्छी जॉब पे नहीं होता था, कोई एक आध ही होता था। क्योंकि हम जब हद से ज़्यादा उम्मीद लगा लेते हैं, क्योंकि बच्चे को अगर आप आत्म साक्षात्कारी हैं माता पिता, तो वो उसको ये चेक कर लेंगे कि इसको कौन से पढ़ाई में जाना चाहिए और किसमें नहीं जाना चाहिए, और किसमें जा सकता है और किसमें कामयाब हो सकता है, किसमें नहीं हो सकता। ये वाइब्रेशन पे चेक किया जाता है। तो जब बच्चा बड़ा हो जाता है और उसके सामने इस तरह के सवाल पेरेंट्स करते हैं माता पिता, तो उसको एक अफसोस होता है कि मेरे अंदर इतनी कमी है। अब जो उसकी अंदर कमजोरी थी, जो उसके अंदर वीकनेस थी, उसको तो हमने ठीक नहीं किया, उसको डांट लगानी शुरू कर दी है। बहुत से पेरेंट्स तो यहाँ तक बोलते हैं कि नहीं, ये गलत सोसाइटी अटेंड कर ली है इसलिए इसका दिमाग ख़राब हो गया। जो पढ़े लिखे होते हैं वो इस तरह की बात करते हैं। तो बच्चा फिर ये डिसीजन लेता है कि अब मैं घर को कैसे छोड़ूं, क्योंकि उस पर इतना प्रेशर बना देते हैं कि वो सोच नहीं पाता कि मैं अब किस हद किधर जाऊं। तो वो मजबूर होकर के डिप्रेशन में चला जाता है और उससे वो सुसाइड करता है, आत्महत्या करता है। जैसे एक बच्चा है, वो इंजीनियरिंग तो नहीं कर पाता क्योंकि उसके पास ऐसी नॉलेज या ऐसी कंपटीशन की चीज़ नहीं है। तो पेरेंट्स कहते हैं नहीं हमारे पास बहुत पैसा है, आप इंजीनियरिंग ही करेंगे, आप डॉक्टर ही बनेंगे। तो वो बच्चे जब जाते हैं बाहर और वहाँ कोई अगर गलत सोसाइटी का बच्चा मिल गया या दूसरा बच्चा भी ऐसे ही मिल गया, उसके पेरेंट्स किसी फॉल्स गुरु के पास जाते हैं, तो जिनके पेरेंट्स फॉल्स गुरु के पास जाते हैं वो बच्चे तो कभी कामयाब होते ही नहीं हैं और वो हंड्रेड परसेंट आत्महत्या करते हैं।
जी। जी जी।
जो बच्चे इस बैलेंस के होते हैं, जो आत्म साक्षात्कारी होते हैं, वो कभी भी आत्महत्या नहीं करते हैं और बैलेंस में रहते हैं और जो भी काम करते हैं उसमें कंपटीशन में वो हमेशा कामयाब होते हैं।
जी।
तो बच्चे को देखना चाहिए, जो आज के समाज में है वो सहयोग से ही आप उनको आत्महत्या से बचा सकते हैं और कोई जरिया नहीं है। बड़े लोग जो डिप्रेशन में हैं उनका भी डिप्रेशन आप खुद ठीक कर सकते हैं, बेटी भी ठीक कर सकती है, माँ बाप भी ठीक कर सकते हैं, लेकिन सहयोग सीख करके तब आप ठीक कर सकते हैं।
जी जी।
तो ये आज डिप्रेशन की बीमारी या जो नब्बे फीसदी लोग बीमार हैं वो डिप्रेशन के ही पेशेंट हैं, जिनका इलाज डॉक्टरी में, मेडिकल में नहीं है।
जी जी। जी जी।
तो आप उनको सहयोग द्वारा, पांचों तत्वों के द्वारा और अपनी शरीर शरीर की साकार ऊर्जा से बिल्कुल एकदम ठीक कर सकते हैं और इस पतन को गिरते हुए को, समाज के पतन को गिरते हुए को हम रोक सकते हैं केवल सहयोग के द्वारा।
जी जी। बिल्कुल, तो यहाँ पर एक नई उम्मीद की किरण डॉक्टर साहब ने हमें दिखाई है, जिसका नाम है सहज योग। इच्छाओं का बोझ आजकल हम देख रहे हैं समाज में इतना ज़्यादा बढ़ गया है, जिसकी वजह से ना सिर्फ बड़े बूढ़े हैं बल्कि जो बच्चे हैं वो भी दबते चले जा रहे हैं, आत्महत्या तक कर रहे हैं। बीमारियां बहुत सारी हैं जो कि ना सिर्फ बच्चों को बल्कि युवा वर्ग को भी अपनी चपेट में ले रही है। तो दर्शकों, मेरी विनती है आप सभी से कि समाज जो हमारा पतन की ओर आगे बढ़ रहा है, उस पतन को आप रोकें, सहयोग को आप स्वयं भी अपनाएं और आपके समाज में जो आपके और जानने वाले हैं उनको भी जागरूक करें ताकि वो भी सहजयोग के साथ जुड़ें, अपने जीवन को बेहतर बनाएं। ये निःशुल्क सेवा है आप सभी के लिए श्री माता जी की ओर से, ताकि आप आत्म साक्षात्कार कर सकें और अपनी सकारात्मक ऊर्जा के द्वारा और पंच तत्वों के द्वारा अपने जीवन को बेहतर बना सकें। तो सहजयोग के बारे में अगर कोई भी जानकारी आप दर्शकों को प्राप्त करना चाहते हैं तो टीवी स्क्रीन पर आपको हमारे नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, उस पर आप कॉल कर सकते हैं और कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में आने के लिए। इसी के साथ दर्शकों, मैं चाहूंगी आप सभी से इजाजत। नमस्कार।